बाहर बेहद ही कड़ाकेदार गर्मी हो रही है और ऐसे में कुछ भी ऑयली खाने का मन नहीं करता। तो क्यों ना घर की चीज़ों से एक चम्मच तेल में बना हुआ टेस्टी सा नाश्ता बनाया जाए, जो खाने में भी मज़ेदार हो, बनाने में भी कम समय लगे। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और इसमें एक बड़ा कटोरी पानी ऐड कर देंगे। साथ ही में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और एक चम्मच ऑयल मिक्स करते हुए पानी को हल्का गर्म करेंगे। फिर इसमें थ्री फोर्थ कप चावल का आटा डालेंगे। जिस कटोरी से पानी डाला था उसी से चावल का आटा लेना है और मिक्स करते हुए चावल के आटे को पका लेंगे। कोशिश कीजिएगा जैसे ही चावल का आटा पानी में डालें तो मिक्स करना स्टार्ट कर दीजिएगा, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएँगी। और हाँ, चावल का आटा इजीली मार्केट में मिल जाता है और अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इस जगह सूजी ले सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे मिक्स करना स्टार्ट कर दिया है और ये सभी प्रोसेस आपको धीमी गैस पर करने हैं। और जैसे जैसे मैं इसे मिक्स कर रही हूँ तो ये डो की फॉर्म में आ रहा है। तो बस इसे मैं तब तक पकाऊंगी जब तक ये एकदम टाइट डो लग के तैयार ना हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसका डो बना लिया है और अब मैं हाथों से चेक कर रही हूँ तो ये हाथों पर नहीं चिपक रहा है, तो इसका मतलब है ये परफेक्ट बना है। अब यहाँ गैस को बंद करेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। ये देखिए मैंने डो को ठंडा करके ले लिया है। अब हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे गूँथ लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मैंने इसे गूँथ कर ले लिया है। अब मैं इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेके कुछ इस तरीके से शेप दे रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसकी बॉल बनाई, फिर पेड़ा बना के इसे बीच में प्रेस कर दिया है। आप अपने हिसाब से इसकी शेप दे सकते हैं, चाहे तो छोटी-छोटी बॉल्स भी बना सकते हैं। तो सभी को इसी तरीके से बना के ले लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर छोटे-छोटे से मैंने पेड़े इसके बना लिए हैं और इतने से डो में काफ़ी सारे ये बन के तैयार हो जाते हैं। अब हम गैस की तरफ चलेंगे। तो गैस पर मैंने फिर से कढ़ाई रख दी है और इसमें पानी डालेंगे और इसमें एक बॉयल आने देंगे। बॉयल आने के बाद मैंने इस पर इस तरीके की बाहर एक छलनी रख दी है। अब इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने से क्या होगा, जब हम इस पर छोटे-छोटे से जो हमने पेड़े बनाए हैं वो रखेंगे तो वो चिपकेंगे नहीं। फिर इस पर सभी मिनी पेड़े हम ऐड कर देंगे। और गाइस अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और कमेंट करके बताया कीजिए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो ये देखिए यहाँ पर सभी हमने छोटे-छोटे से जो पेड़े बनाए थे वो ऐड कर दिए हैं। अब बस इसे कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए धीमी गैस पर स्टीम करना है। तो जैसे जैसे ये स्टीम होंगे तो सॉफ्ट और हो जाएंगे। वैसे तो ऑलरेडी ये काफ़ी सॉफ्ट हैं। ये डबल प्रोसेस करने से इनमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इन्हें स्टीम करके ले लिया है। अब यहाँ गैस को बंद करेंगे, इनको निकाल लेंगे। आगे के जो भी बैचेस हैं उन्हें भी मैं इसी तरीके से स्टीम कर लूँगी।
अभी फिर से मैंने गैस पर बर्तन रख दिया है, इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पीली सरसों, ये वन फोर टीस्पून की समथिंग है। साथ ही मैं वन फोर टीस्पून से थोड़ा कम ज़ीरा ऐड कर देंगे और एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे तिल। यहाँ पर सभी प्रोसेस मैं तड़के के लिए तैयार कर रही हूँ। अब इसमें ऐड करेंगे एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए one four teaspoon chilli flakes. अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो काली मिर्ची का पाउडर लें। इन्हें थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला की जगह आप अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं और अगर आपके पास मैगी मसाला है तो वो भी डालें, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और कश्मीरी लाल मिर्ची डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक। तो नमक आप यहाँ पर कम ही ऐड कीजिएगा क्योंकि हमने डो में नमक ऑलरेडी ऐड करा था। थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। काला नमक डालने से रेसिपी में टेस्ट दुगना हो जाता है। फिर से इन्हें मिक्स करेंगे और अब इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मिनी पेड़े स्टीम करके लिए थे। तो सभी को ऐड करके अच्छे से मसालों से कोट कर लेंगे। और यहाँ पर आपको फ्लेम को धीमा रखना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से कोट कर लिया है। अब मैं इसे कवर कर दूंगी और कवर करके पाँच मिनट के लिए इसे कुक करना है। इससे क्या होगा कि ये क्रिस्पी हो जाएंगे और मसाले अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएंगे अंदर। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद मैंने इन्हें कुक करके ले लिया है। हल्का मिक्स कर देंगे और इस पर हरा धनिया डालेंगे और गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए एक चम्मच तेल में बना हुआ बेहद ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता है बनके तैयार हो चुका है और इसे कोई भी नहीं बता सकता कि हमने इसे बिना तले बनाया है। बहुत ही मज़ेदार ये बनके तैयार होता है। मेरे घर में तो सभी को बहुत पसंद आया था। आप भी ट्राई कीजिए, आपके घर में भी सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं और ट्राई करते हैं तो मेरे साथ इन सभी की पिक्चर शेयर करना ना भूलें मेरे Instagram पर। Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो मैं मिलती हूँ ऐसी मोर और यमी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।